श्कार दोस्तों आपका एक बार फिर शुआगत है आपके अपने मन पसंद चैनल Run Up World पर जहा हम लेकर आते हैं आपके लिए रोजगार की नईनीख खबरें दोस्तों आज भी हम आपके लिए कुछ वेकैंसिस लेकर आये हैं तो चलिए दोस्तों श огром करते हैं झाल झाल दोस्तो इस बार हम वेकेंसी लेकर आए हैं ओर्टमिक एनरजी एजुकेशन सुसाइटी में काफी सारी वेकेंसी हैं इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है आप हमारे पूरा का पूरा वीडियो ध्यान से देखें अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें कमेंट करें अगर आपको कोई इन्फोर्मेशन चीए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन का जो गंटी वाला इकोन है वो जरूर दबाए जिससे कि हमारे सारे वीडियों की इन्फोर्मेशन अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाए जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो तुरंत आपको मिल जाए तो दोस्तो मैं अब जो वेकेंसिस हैं उनकी डिटेल आपको दे जता हूँ टोटल वेकेंसि हैं 50 सारी की सारी टीचर की हैं PGT की हैं 8 TGT यानि trained graduate teacher की है 17 और primary teacher की है 25 टोटल 50 हैं दोस्तों काफी सारी vacancy है all over India के लिए और यह है PGT का PGT में total 5 subject के लिए चीए English, Math, Physics, Chemistry और Bio, total vacancy 8 जो मैंने category wise धिया mention की हुई है इसमें आप PG post graduate होनी चीए concern subject में और साथ में BAD इसमें आपका CTAT का कोई जंजट नहीं है अगर आपका CTAT clear नहीं है आप तब भी apply कर सकते हैं PGT के लिए और बाकी में सभी में CTAT भी जरूरी है तो यह आप category wise भी देख सकते हैं दोस्तों, total vacancy 8 है, PGT की English की 2, Math की 1, Physics की 2, Chemistry की 1, Bio की 2 और यह साथ में education detail और दोस्तों यह है TGT, Hindi Sanskrit, Math, Physics, Chemistry, Bio और total vacancy हैं इसकी 17 और इसके लिए qualification concern subject में आपने graduation की हुई हो और साथ में B.A.D. और उसके साथ साथ आपने CTAT का जो second paper है वो भी qualify किया हुआ होना चाहिए उसके बाद ही आप इस vacancy को fill करने के लिए eligible हैं और यह primary teacher, total vacancy है 25 इसमें दोस्तों आपने plus 2 के बाद diploma in elementary education, diploma in education या फिर bachelor of elementary education है तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं और plus 2 में आपका English एक subject होना चाहिए और यह English medium के लिए है तो आपकी proficiency भी English में होना चाहिए अगर और साथ में आपको CTAT का first paper जो की primary teacher के लिए होता है वो आपने clear किया हुआ होना चाहिए और यह है दोस्तों बहुत important date, last date है इसकी 7 April, तो 7 April से पहले पहले आप जरूर apply कर दें इस सारी detail देख लें और age limit की calculation की date भी दोस्तों 7 April ही है PGT के लिए age limit है maximum 40 साल, TGT के लिए है maximum 35 साल और primary teacher के लिए है maximum 30 साल age calculation की date भी दोस्तों 7 April है और आप apply करने के लिए हमने description में official link दिया हुआ है आप directly वहाँ से apply कर सकते हैं और अगर आपको इनकी official website पता है तो आप directly वहाँ से भी apply कर सकते हैं website पर जाईए, login कीजिए, सारी information आप fill कीजिए और application fees deposit कीजिए, online ही और apply कर दीजिए और इससे अधिक अगर आपको को information चाहिए या doubt है तो आप हमें comment कर सकते हैं या फिर publish notification जरूर देख सकते हैं उसका link भी हमने नीचे दे दिया है वीडियो अगर आपको दोस्तों पसंद आया हो तो like कीजिए और अपने friends के साथ share कीजिए यही हमारा आपकी तरफ से prize है थैंक यू बाइ